रूस यूक्रेन के कई इलाकों को अपना बताता है और जारी युद्ध के बीच उसने कई इलाकों पर कबजा भी कर लिया है अपना बता दिया है और उनकों लेकर दावा भी कर दिया है कि रूस उनको भी लेकर रहेगा सुलोवयोग ने एक रूसी टीवी शो में कहा थी यूक्रेन की राजधानी कीव रूस का क्षेतर है और इसके साथ ही उन्होंने पोलेंड की राजधानी वार्सा और फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी को भी रूसी क्षेतर बता दिया है सोलो व्योव ने कहा कि कीव रूसी शहरों की जननी है इसे उसकी मात्री भूमी में वापस मिलाओ उन्होंने कहा कि वार्साव और हेलसिंकी भी हमारे यानी रूस के ही होंगे उन्होंने कहा कि आतिहासिक रूप से ये सब सच है हाला कि युक्रेन, अमेरिका और क्षेत्र के कई विश्रक्यों ने रूस के स्तावे का खंडन किया है अब बड़ा मुद्धा ये है कि सुलोव्यों ने जो बयान दिया है वो पुतिन के इशारे पर दिया है या फिर ये उनका अपना दावा है हाला कि कुछ भी हो लेकिन उनके इस बयान के बाद महौल का और गर्म होना आता है क्योंकि अगर उनके इस बयान पर रूस या पुतिन की तरफ से कोई यापत्ती नहीं जाहिर की जाती है तो माना जाएगा कि इसमें पुतिन की सहमती है और इसे यूकरेन के बाद रूस के अगले प्लान के तोर पर देखा जाएगा कहा ये भी जा सकता है कि हो सकता है कि पुतिन अपने करीबी से ऐसा बयान दिला कर युद्ध की दिशा को बदलना चाहते हैं क्योंकि कुछ समय पहले ही अमेरिका ने यूकरेन की मदद के लिए सहायता पैकेज जारी कर दिया है और उसके पास सन्य हत्यार भी पहुँचने लगे है इससे अब यूकरेन भी रूसी हमलों का जवाब देने लगा है और दूसी तरफ कई अने नेटो देशों ने भी यूकरेन की मदद का वादा किया है ये भी हो सकता है कि रूस इस तरह के बयान से नेटो देशों पर दबाव बना रहा हो कि वो यूकरेन की मदद के लिए आगे ना आए नहीं तो रूस उन पर भी हमला कर सकता है हाला कि रूस की रणनिती क्या है और वो रूस को कितना फायदा पहुचाएगी ये तो समय बताएगा क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि कहीं रूस की रणनिती उल्टी न पड़ जाए इधर रूस नेटो देशों को डराने के इरादे में हो और उधर सभी नेटो देश खुल कर यूकरेन के समर्थन में आ जाए दरसल अभी कई ऐसे नेटो देश हैं जो खुल कर कह चुके हैं कि वो यूकरेन के विरोध में तो नहीं हैं लेकिन उसकी मदद भी नहीं करेंगे अब रूस के इस तरह के बयानों से सभी नेटू देश इकठे हो सकते हैं और यूकरेन की खुल कर मदद करना शुरू कर सकते हैं अगर ऐसा होता है तो रूस को उसकी ही रणिती भारी पड़ सकती है झाल झाल झाल